नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका बीएचयू वर्ल्ड में। दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त संदीप कुमार। पिछले कुछ दिनों से BHU B.ED के प्रैक्टिस सेट लेकर के आपके सामने हाजिर हूं। दोस्तों यह प्रैक्टिस सेट BHU B.ED के सभी पाठ्यक्रम से संबंधित हैं, सभी के लिए महत्वपूर्ण है। दोस्तों इस प्रैक्टिस सेट में हम खंड ए, जिसमें कुल 30 प्रश्न होते हैं, हम उसका अभ्यास आपके साथ कराते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज का प्रैक्टिस सेट। दोस्तों आज का पहला प्रश्न है, एक अध्यापक अपने कार्य के प्रति उत्तरदायी होगा यदि। दोस्तों एक अध्यापक को कहा जा रहा है कि वो अपने कार्य के प्रति, अपने ड्यूटी के प्रति वो उत्तरदायी सबसे ज़्यादा कब होगा। तो दोस्तों देखिए जो विकल्प हैं उसमें दूसरा विकल्प है शिक्षण में प्रशिक्षण दिया जाए, ये भी महत्वपूर्ण है। उच्च अध्ययन के लिए अवसर दिया जाए, ये भी महत्वपूर्ण है। अधिक वेतन दिया जाए, ये भी महत्वपूर्ण है। लेकिन दोस्तों एक अध्यापक को जब विषय वस्तु और शिक्षण विधि की चयन की स्वतंत्रता अगर दिया जाए, फ्रीडम दिया जाए, उसमें जो सब्जेक्ट हैं उसके अप्रोच, उसके मेथड को, उसको किस तरह से शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को सुचारू रूप से किया जाए, जब इन सारे पहलुओं में जब हम शिक्षकों को स्वतंत्र कर देते हैं तब क्या होता है कि शिक्षक अपने कार्य के प्रति, अध्यापक अपने कार्य के प्रति क्या होते हैं, ज़्यादा उत्तरदायी होते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखिए, मॉन्टेसरी विश्वविद्यालय, मॉन्टेसरी विद्यालय जो है, मॉन्टेसरी स्कूल जो है वो बल देते हैं। तो दोस्तों मॉन्टेसरी विद्यालय जो है वो इंद्रिय प्रशिक्षण के नियम पर बल देता है, यानी the principle of sense training, जो सेंस ट्रेनिंग है इसके बारे में ज़्यादा बल देता है। मॉन्टेसरी के बारे में आप जानिए, इनका पूरा नाम है मारिया मॉन्टेसरी। मारिया मॉन्टेसरी जो कि रोम विश्वविद्यालय से संबंधित थी, रोम विश्वविद्यालय से संबंधित थी। और रोम विश्वविद्यालय कहाँ था आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इसके अलावा दोस्तों इन्होंने क्या कहा था कि ढाई से छः वर्ष के बालकों के लिए जो वास्तविक शिक्षा है वही है जो जीवन की शक्तियों की अभिव्यक्ति कर सके, यानी जीवन के शक्तियों की अभिव्यक्ति के रूप में जो शिक्षा ढाई से छः वर्ष के बालकों को दिया जाता है उस शिक्षा को ही मारिया मॉन्टेसरी ने बताया था। चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है दोस्तों कि मान लीजिए कि आप अपने कक्षा में छात्र के ज्ञान का मूल्यांकन करने हेतु एक प्रश्न पूछना चाहते हैं। दोस्तों छात्र से मूल्यांकन के लिए शिक्षक हमेशा कभी ना कभी एक प्रश्न जरूर पूछता है, एक या एक से अधिक प्रश्न भी पूछा जा सकता है।
तो दोस्तों, जब हम प्रश्न पूछते हैं तो प्रश्न पूछने के जो भी हमारी विधि है, इसके अंतर्गत जो पूछ रहा है कि एक शिक्षक किस स्वरूप के रूप में प्रश्न को पूछे। तो दोस्तों, सबसे पहले क्या करना चाहिए, पूरी कक्षा के सामने एक प्रश्न को रखना चाहिए और उसके बाद क्या करना चाहिए, एक छात्र का चयन करना चाहिए कि उसका जवाब दे। ऐसा नहीं है कि पूरा कक्षा को एक साथ ही बताया जाए या पूछा जाए कि बताइए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा। किसी एक छात्र का हम चयन करेंगे, बताइए कि इसका जवाब क्या होगा, लेकिन हाँ, प्रश्न पूछने के उपरांत। चलिए अगला प्रश्न है कि एक अध्यापक अच्छा संप्रेषक यानी कम्युनिकेटर हो सकता है यदि उसके पास क्या ऐसी योग्यताएं हो एक अध्यापक के पास जिसके कारण वो एक अच्छा संप्रेषक बन जाए। तो दोस्तों, एक अच्छा संप्रेषक बनने के लिए एक अध्यापक के पास भाषा की प्रयोग की योग्यता होना चाहिए। जो हम भाषा को किस स्वरूप में किस तरह से प्रयोग करें, किस तरह से उसको उपयोग करें, इसका जो है एक अच्छा स्किल होना चाहिए। चलिए अगला प्रश्न देखिए, एक अध्यापक के लिए सबसे कम वांछित योग्यता है। दोस्तों, सबसे कम वांछित योग्यता पूछ रहा है आपसे। तो दोस्तों यह हुआ कि वो कक्षा में पाठ्य पुस्तक को पढ़ना। पाठ्य पुस्तक को अगर कोई शिक्षक कक्षा में पढ़ रहा है तो इसका अर्थ यह हुआ कि वो अपने शिक्षण अधिगम प्रक्रिया की एक फॉर्मेलिटी को पूरा कर रहा है और आपसे कम वांछित पूछ रहा है, लिस्ट पूछ रहा है, तो लिस्ट में क्या हो गया, तो विकल्प दो। चलिए अगला प्रश्न देखिए, अध्यापक का सबसे महत्वपूर्ण कार्य है वह कौन सी कार्य अध्यापक के लिए सबसे महत्वपूर्ण है, आपसे ये प्रश्न पूछा गया है। तो दोस्तों, अध्यापक के कक्षा में कई सारे कार्य होते हैं, लेकिन जो सबसे महत्वपूर्ण कार्य है वह यह है कि बच्चों को बात-बात में शिक्षा दे देना, कि अपनी बातों के माध्यम से शिक्षा देना, खेल-खेल में शिक्षा देना, इस तरह के जो भी शिक्षाएं होती हैं जो शिक्षक सरल विधि से बच्चों को समझा देते हैं, उनका यह एक महत्वपूर्ण कार्य है। तो इसका दोस्तों उत्तर हो जाएगा एक, अपनी बातों को छात्रों को समझा सकें, ठीक ढंग से समझा सकें, यह सबसे सुटेबल विकल्प है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, यदि एक अभिभावक अपने बच्चों को सांस्कृतिक कार्यक्रम में भाग लेने से मना कर देता है तो आप क्या करेंगे? देखिए दोस्तों, आपका अर्थ यहाँ एक अध्यापक के रूप में बोला गया है कि एक अध्यापक रहते हुए आप क्या कर सकते हैं अगर किसी के बच्चों को अभिभावक ने सांस्कृतिक कार्यक्रम में भाग लेने से क्या कर दिया, मना कर दिया।
दोस्तों, इसका सबसे सूटेबल उत्तर यह है कि मैं अभिभावक के साथ सांस्कृतिक कार्यक्रम के शैक्षिक उद्देश्य पर चर्चा करूंगा। जो भी सांस्कृतिक कार्यक्रम है वो सांस्कृतिक कार्यक्रम के क्या एजुकेशनल पर्पस हैं, इस एजुकेशनल पर्पस के बारे में उसके अभिभावक को बताऊंगा, उस पे चर्चा करूंगा, उसके महत्व को बताऊंगा, उससे लाभ के बारे में बताऊंगा। ये सारे चीज़ इससे निकल करके सामने आती है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, कक्षा में छात्रों की रुचि बनी रहे इसके लिए अध्यापक को क्या करना चाहिए? दोस्तों, कक्षा में छात्रों की रुचि बनी रहे इसके लिए अध्यापक को क्या-क्या करना चाहिए? तो श्यामपट्ट का प्रयोग करना चाहिए, बिल्कुल सही है। प्रश्न भी पूछना चाहिए, बिल्कुल सही है। कहानी सुनाना चाहिए, ये भी सही है। यानी सभी विकल्प सही हैं, तो विकल्प क्या हो जाएगा? चार। चलिए अगला प्रश्न देखिए, कक्षा में प्रश्न पूछने वाले छात्रों को, जो छात्र कक्षा में प्रश्न पूछते हैं उन छात्रों को क्या करना चाहिए? कक्षा के उपरांत मिलने का सुझाव देना चाहिए, ये सही नहीं है। कक्षा में वाद विवाद में भागीदारी के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, दोस्तों ये सही है लेकिन उतना नहीं। लगातार प्रश्न पूछने पर के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, ये भी सही है। स्वतः उत्तर प्राप्त करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, ये तो गलत ही है कि हमेशा हम छात्रों को क्या कर सकते हैं, स्वतः उत्तर ढूंढने के लिए प्रोत्साहित नहीं कर सकते हैं। हमें भी, एक शिक्षक का भी दायित्व बनता है कि हम उसके उत्तर को सही ढंग से दें, उसका जवाब दें। तो दोस्तों जो सबसे नियरेस्ट उत्तर हुआ यह यह हुआ कि लगातार उसे प्रश्न पूछने के लिए क्या करना चाहिए, प्रोत्साहित करना चाहिए। और इस प्रोत्साहन के कारण उसका क्या होगा, तो उसके अंतर्गत एक आत्मविश्वास डेवलप होगा, आत्मविश्वास जो है उसके अंदर बढ़ेगा, जिसके कारण वो सही ढंग से अपनी बातों को शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के अंतर्गत रख सकता है। चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है कि अध्यापक का व्यवहार, आपको दिखाई नहीं पड़ रहा होगा, ये अध्यापक है, टीचर्स हैं, इसका व्यवहार होना चाहिए। दोस्तों एक आइडियल रूप में एक अध्यापक का व्यवहार होना चाहिए। कैसा होना चाहिए? आदर्शात्मक रूप में होना चाहिए। चलिए अगला प्रश्न देखिए, क्योंकि कई सारे बच्चे ऐसे भी होते हैं जो अध्यापक के कार्यों को अपने जीवन में अपनाने की कोशिश करते हैं, तो जब तक एक अध्यापक आइडियलिस्टिक रूप में नहीं रहेगा वो शिक्षक शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को ठीक ढंग से नहीं कर पाएगा। और अगर शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को ठीक ढंग से कर भी लिया तो बच्चों के व्यवहार में सकारात्मक परिवर्तन ठीक ढंग से नहीं हो पाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है, जैसे मैराथन रेस के लिए है, मतलब मैराथन जो है कहाँ होता है, रेस से संबंधित है। तो शीत निष्क्रियता, ये शीत निष्क्रियता है, ये किससे संबंधित होगा? तो दोस्तों शीत निष्क्रियता जो है यह किससे संबंधित होगा? तो वो निद्रा से संबंधित होगा। किससे संबंधित होगा? निद्रा से संबंधित होगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि जैसे कलाकार चित्र के लिए है, एक कलाकार क्या करता है, चित्र बनाता है, एमपी क्या करता है? दोस्तों एमपी आपको पता ही है, एमपी का फुल फॉर्म क्या होता है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। और मेंबर ऑफ पार्लियामेंट क्या करते हैं, वो संसद में कानून बनाते हैं। क्या करते हैं दोस्तों, संसद में कानून बनाते हैं। तो इसका क्या हो गया, इसका उत्तर होगा दो। चलिए अगला प्रश्न देखिए, खाली स्थान को भरिए। दोस्तों ये खाली स्थान क्या है ये आप समझिए पहले। चार, छः, बारह, चौदह, अठारह, अट्ठाईस, तीस। तो दोस्तों इसमें क्या है विकल्प, पहला है प्लस दो, फिर क्या है गुने दो, फिर प्लस दो गुने दो, प्लस दो गुने दो। तो अगला दोस्तों क्या हो जाएगा, गुने दो यानी सिक्सटी इसका विकल्प होंगे। चलिए अगला प्रश्न देखिए, भविष्यवाणी भविष्य में किया जाता है, भविष्य के लिए किया जाता है। तो पश्चाताप जो है वो किसके लिए किया जाता है, तो भूत के कार्यों के लिए किया जाता है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, मोटरसाइकिल का जो संबंध पेट्रोल से है उसी, दोस्तों जिस तरह से मोटरसाइकिल पेट्रोल से चलता है ठीक उसी प्रकार से जीवन किससे चलता है? तो दोस्तों हम जनरली जो ऊर्जा प्राप्त करते हैं वो सूर्य की किरणों से प्राप्त करते हैं। तो जनरली जीवन का जो संबंध है वो किससे है, सूरज से। चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है D E F, D E F two, D E two F two, उसके बाद है D two E two F three. दोस्तों यहाँ टू होना चाहिए, हालांकि ये प्रश्न गलत है तो इस प्रश्न को आप स्किप कर दीजिए। चलिए अगला प्रश्न देखिए, कार्य जो है वो किससे संबंधित है, प्रेरणा से। कार्य का संबंध किससे है, तो वो प्रेरणा से है। तो दोस्तों आपसे पूछ रहा है कि उसी तरह से जो इसमें दिए गए विकल्प हैं कौन सा विकल्प सही होगा। तो दोस्तों जो सबसे उपयुक्त विकल्प है इसके अंतर्गत वो आपसे पूछा जा रहा है। तो दोस्तों कार्य जिस तरह से प्रेरणा से होता है उसी तरह से पेट्रोल किससे चलता है, कार से चलता है। पेट्रोल किससे चलता है, कार से चलता है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन सा शब्द अन्य से संबंधित नहीं है? दोस्तों कॉर्निया, रेटिना, प्यूपिल या विजन। विजन मतलब हुआ दृश्य। तो दोस्तों दृश्य जो है ये सभी चीज से मिल करके एक दृश्य का निर्माण होता है। तो ये सब तो इन पार्ट हैं, और जो विजन है वो इन सारे चीज़ों के सहयोग से बनता है। तो ये एक अलग हुआ, विजन क्या हुआ, इन सभी से अलग हुआ। चलिए अगला प्रश्न देखिए। एक व्यक्ति को इंगित करते हुए एक पुरुष एक महिला से कहता है उसकी माँ तुम्हारे पिता की एकलौती पुत्री है, तो उस महिला का उस व्यक्ति के साथ क्या संबंध होगा? दोस्तों आप इसे निकालेंगे, मैं इसका उत्तर बता देता हूं आपको। इसका उत्तर होगा माँ। अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न कह रहा है five eight nine six five four two three seven, यह एक क्रम दिया हुआ है। दोस्तों इस क्रम के बारे में आपको देखना है कि इस क्रम के जो क्या खासियत है। तो दोस्तों संख्या के आगे बढ़ने और पीछे में प्रयुक्त प्रत्येक अंक अगले चरण से क्या हो जा रहा है, हट जा रहा है। देखिए इसमें क्या है, इसमें पाँच जो है इसमें दिखाई नहीं पड़ जा रहा है। फिर इसमें दोस्तों क्या है, इसमें सात जो है इससे गायब हो गया। फिर दोस्तों इससे आठ जो है वो क्या हो गया, गायब हो गया इससे। तो इस बार तीन को गायब होना चाहिए, तो नाइन सिक्स फाइव फोर टू किसमें है, नाइन सिक्स फाइव फोर टू, विकल्प चार। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद जो है NCERT, National Council of Educational Research and Training जो है एस्टेब्लिशमेंट जो है इसको गठन जो है भारत सरकार ने कब स्थापित किया? तो दोस्तों ये इसकी स्थापना मैं पहले भी बता चुका हूँ, 1961 में किया गया है। और ये क्या करती है, तो ये केंद्र और राज्य के जो स्कूल हैं उसमें पॉलिसी और प्रोग्राम के जो गुणवत्ता युक्त या गुणवत्ता जिसमें मौजूद हो इसके विकास को स्थापित करती है। दोस्तों इसके फुल फॉर्म को मैंने आपको बता चुका हूं, National Council of Educational Research and Training. दोस्तों ये एक ऑटोनॉमस बॉडी है, ऑटोनॉमस बॉडी है और ये स्वायत्त संस्थान किसका है, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का। देखिए इसमें लिखा हुआ है ये भारत सरकार द्वारा स्थापना, तो ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ऑटोनॉमस है। आप ऐसा नहीं कर दीजिएगा इसमें कि इसमें एनसीटीई या फिर यूजीसी या फिर एमएचआरडी का, इस तरह से आपको नहीं लिखना है, इसका भारत सरकार लिखना है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक ऑटोनॉमस बॉडी है। चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न, C I E T stand for, C I E T का फुल फॉर्म आपसे पूछ रहा है, Central Institute of Educational Technology, केंद्रीय शिक्षक प्रौद्योगिकी संस्था, केंद्रीय शिक्षक प्रौद्योगिकी संस्था, Central Institute of Educational टेक्नोलॉजी। तो दोस्तों इसका विकल्प कौन सा हो गया? Central institute of educational technology. तो विकल्प संख्या क्या हो गया? तीन हो गया, विकल्प संख्या तीन। दोस्तों ये एक नोडल एजेंसी है। कौन सी एजेंसी है? नोडल एजेंसी है। और किसकी नोडल एजेंसी है? तो एनसीईआरटी की, एनसीईआरटी की नोडल एजेंसी है। दोस्तों इस एजेंसी के माध्यम से क्या होता है कि ये मास मीडिया टेक्नोलॉजी में किस तरह से इम्प्रूव हो, एक्सपेंड हो, इसके क्वालिटी को किस तरह से स्थापित करें, ये सारे चीज़ सीआईईटी का कार्य क्षेत्र के अंतर्गत आता है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन सा शहर R I E regional, R I E का फुल फॉर्म होता है रीजनल इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन। तो आर आई ई जो है दोस्तों इसके बारे में पूछ रहा है कौन सा शहर जो है आर आई ई से संबंधित नहीं है। तो दोस्तों अजमेर में 1995 में आर आई ई का स्थापना किया गया था, भोपाल में 1963 में किया गया था, मैसूर में दोस्तों 1 अगस्त उन्नीस को किया गया था, इसको भी आपको याद रखना है, 1 अगस्त उन्नीस को। और रायपुर में दोस्तों नहीं है, तो कहाँ है? तो रायपुर में ना होकर के भुवनेश्वर में है। कहाँ पे है? भुवनेश्वर में है। और इसकी स्थापना 1973 में की गई थी। तो आपको याद रखना है दोस्तों, रायपुर में ना होकर के कहाँ है? भुवनेश्वर में है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, मुक्त बेसिक शिक्षा है, मुक्त बेसिक शिक्षा क्या है? 14 वर्ष से कम के बच्चों के लिए एवं 14 वर्ष से अधिक के वयस्कों के लिए। दोस्तों इसके बारे में आपसे पूछ रहा है कि यह एक ओपन एजुकेशन प्रोग्राम है जो ऑपरेट एवं इम्प्लीमेंट किया जाता है किसके द्वारा? National Institute of Open Schooling N I O S, N I O S के माध्यम से क्या किया जाता है? इसे ऑपरेट किया जाता है। इसका गोल क्या है? तो प्रोवाइड करें प्राइमरी एवं अपर प्राइमरी लेवल के जो भी एजुकेशनल चीज़ें हैं उसको प्रोवाइड करना। इसके अलावा ओपन, ओपन स्कूल जो है, ओपन स्कूलिंग सिस्टम जो भी है उसको सही ढंग से एक फॉर्मल स्कूल या ड्रॉप्ड स्कूल के जगह पे ओपन स्कूल को प्रतिस्थापित करना, इसके अंतर्गत जो है मुक्त बेसिक शिक्षा आता है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, वर्तमान में यूजीसी के अध्यक्ष कौन हैं? दोस्तों जिस समय यूजीसी का ये प्रश्न पूछा गया है उस समय वेद प्रकाश थे, लेकिन वर्तमान का अगर आपसे पूछ दिया जाए तो डीपी सिंह होगा। कौन होंगे? डीपी सिंह। दोस्तों 2020 में कौन है?
यूजीसी के अध्यक्ष तो डीपी सिंह हैं। और वर्तमान समय में आपसे पूछ सकता है कि बताइए टोटल कितने सेंट्रल यूनिवर्सिटी हैं, कितने डीम्ड यूनिवर्सिटी हैं और कितने स्टेट यूनिवर्सिटी हैं। तो आप हमें कमेंट बॉक्स में देख करके ज़रूर बताएं कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी की संख्या कितनी है, डीम्ड यूनिवर्सिटी की संख्या कितनी है, उसके बाद स्टेट यूनिवर्सिटी की संख्या कितनी है। डीम्ड यूनिवर्सिटी के बारे में भी कभी-कभी प्रश्न पूछते हैं। अगला प्रश्न देखिए, सर्व शिक्षा अभियान कार्यक्रम के अगुवा थे, यानी सर्व शिक्षा अभियान किसके द्वारा लाया गया था? दोस्तों अटल बिहारी वाजपेयी जो है वो सर्व शिक्षा अभियान को लाए थे। भारतीय भाषा संस्थान जो Central Institute of Indian Language, ये कहाँ स्थित है? तो भारतीय भाषा संस्थान जो है यह मैसूर में स्थित है दोस्तों, और ये M H R D ministry के अंतर्गत आता है। किसके अंतर्गत आता है? M H R D ministry के अंतर्गत। दोस्तों ये कार्य क्या करती है, प्रश्न कभी-कभी ये भी पूछता है। तो किसी भाषा का विश्लेषण करती है, भाषा शिक्षा शास्त्र का खोज करती है, उसमें भाषा प्रौद्योगिकी के बारे में विकास करती है, समाज में कौन-कौन से भाषा है उसके क्षेत्र में कार्य एवं अनुसंधान करती है। तो ये इसके प्रमुख कार्य हुए। चलिए अगला प्रश्न देखिए, आरसीआई बिकम एक वैधानिक संस्था के रूप में पूछ रहा है आपसे, आरसीआई कब बना? तो दोस्तों आरसीआई का जो फुल फॉर्म होता है वह है रिहेबिलिटेशन काउंसिल ऑफ इंडिया। क्या है? भारतीय पुनर्वास परिषद। दोस्तों यह एक सोसाइटी के रूप में 1986 में गठित हुआ था, सोसाइटी के रूप में। लेकिन 22 जून 22 जून उन्नीस सौ तिरानवे को यह एक वैधानिक संस्था के रूप में इसे मान्यता मिल गया। दोस्तों आरसीआई एक विशेष बालक से संबंधित संस्था है। विशेष बालक कहें जो दिव्यांग तरह के जो भी बालक होते हैं, उन सारे बालकों के लिए जब हम शैक्षणिक पहलू को स्थापित करते हैं तो उसके लिए आरसीआई एक संस्था है जो कार्य करती है, जो कई तरह के डिप्लोमा और बीएड स्पेशल एजुकेशन के क्षेत्र में डिग्री को भी संचालित करती है, उसमें ये शिक्षक शिक्षा को भी प्रतिस्थापित करती है, उसे बताती है, उसके बारे में विकास करती है। तो ये किससे संबंधित है? तो विशेष शिक्षा से संबंधित है। ये भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, किस तारीख को एनसीटीई को एक वैधानिक संस्था के रूप में बनी? तो दोस्तों एनसीटीई को जो है एक वैधानिक संस्था के रूप में कब इसे दिया गया? तो 17 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे। अब इसका फुल फॉर्म आपसे पूछ लेगा तो National Council of Teachers Education. NCT का क्या हुआ? National Council of Teachers Education, NCTE का। अब देखिए दोस्तों, ये एक वैधानिक संस्था है और किसकी वैधानिक संस्था ये भी पूछेगा, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का। किसका है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का। उसके बाद दोस्तों इसका एक्ट कब बना था? तो एक्ट 1993 का एक्ट था और फाउंडेशन इसका कब हुआ था? 1995 में। चलिए अंतिमा प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अंतिमा प्रश्न है National Institute of Mental Health and Neuroscience, National Institute of Mental Health and Neuroscience जो है वो कहाँ है? पहले इसका आप शॉर्ट फॉर्म जान लीजिए, कभी-कभी शॉर्ट फॉर्म भी पूछ देता है आपसे, N I M H A N S. इसके बारे में आपसे पूछेगा कि ये कहाँ स्थित है, तो दोस्तों ये जो है बेंगलोर में स्थित है। ये एक डीम्ड यूनिवर्सिटी है और इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 1994 में, और बेंगलोर में इसकी स्थापना हुई थी। तो दोस्तों अगर आप हमें कुछ मैसेज भेजना चाहते हैं, आप व्यक्तिगत रूप से कुछ सुझाव देना चाहते हैं, तो आप हमें फेसबुक पर हेलो संदीप के आर सर्च करके आप हमें सुझाव दे सकते हैं। अगर दोस्तों आप टेलीग्राम पे हैं तो टेलीग्राम पे संदीप के आर सर्च करके आप हमें कुछ मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।